Welcome back to paper hacker YouTube channel. Hi student, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम राज पांडे, मैं पटना से हूं और आप लोग को political science BA part one का सेमेस्टर टू पढ़ाने जा रहा हूं। ओके, वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, लॉन्ग टाइप्स आंसर क्वेश्चन। अब हम क्या पढ़ाने जा रहे हैं आप लोग को? Long types answer question. First number question क्या है, देखिए यहाँ आप लोग। राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा एवं इसके क्षेत्र की व्याख्या कीजिए। राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा एवं क्षेत्र की व्याख्या कीजिए। अथवा में करके क्या दिया हुआ है, राजनीतिक विज्ञान को परिभाषित करते हुए इसके विषय क्षेत्र पर प्रकाश डालिए। फिर अथवा में यहाँ दिया हुआ है राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा तथा विषय क्षेत्र का वर्णन कीजिए। ठीक है, नीचे राजनीतिक विज्ञान क्या है, इसके क्षेत्र का परीक्षण कीजिए। राजनीतिक विज्ञान क्या है और इसके क्षेत्र का परीक्षण कीजिए। ठीक है, तो देखिए उत्तर क्या है, एक सुसंगठित समाज को राज्य स्टेट सामाजिक व्यवहार को नियमित करने, एक सुसंगठित समाज को राज्य स्टेट सामाजिक व्यवहार को नियमित करने वाले नियमों की विधियां तथा इन नियमों के पालन को सुनिश्चित करने वाली तथा इनके उल्लंघनकर्ताओं को दंडित करने वाली इकाई या सत्ता को सरकार कहते हैं। इनके उल्लंघनकर्ताओं और <clears throat> इनके उल्लंघनकर्ताओं को दंडित करने वाली इकाई को क्या कहते हैं? सरकार कहते हैं। ठीक है, राज्य और सरकार के संदर्भ में मनुष्य का अध्ययन करने वाला विषय राजनीति विज्ञान कहलाता है। राज्य और सरकार के संदर्भ में मनुष्य का अध्ययन करने वाला विषय क्या कहलाता है? राजनीतिक विज्ञान कहलाता है। ठीक है, राज्य मनुष्य की समस्त राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र हो गया है। राज्य क्या हो गया है? मनुष्य की समस्त गतिविधियों का केंद्र हो गया है। बीसवीं शताब्दी से, किससे? बीसवीं शताब्दी से पूर्व राजनीति विज्ञान के अंतर्गत क्या होना चाहिए, केवल इसका अध्ययन, केवल इसका अध्ययन होता था। राज्य मनुष्य की समस्त राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र हो गया है। बीसवीं शताब्दी से पूर्व राजनीतिक विज्ञान के अंतर्गत क्या होना चाहिए, केवल इसका अध्ययन होता था। इसके पश्चात राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र में विस्तार होता चला गया। इसके बाद राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र में क्या होता चला गया? विस्तार होता चला गया। क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इन पहलुओं पर भी विचार प्रारंभ किया गया। इन पहलुओं पर भी विचार प्रारंभ किया गया, क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, ठीक है। विषय के विस्तार के आधार पर राजनीतिक विज्ञान जो है की परिभाषा के अनेक दृष्टिकोण नजर आते हैं। विषय के विस्तार के आधार पर राजनीतिक विज्ञान की परिभाषाओं के अनेक दृष्टिकोण नजर आते हैं, ठीक है। गार्नर ने सत्य ही कहा है। गार्नर ने क्या कहा है? गार्नर ने सत्य ही कहा है, राजनीति शास्त्र उतनी ही, राजनीति शास्त्र की उतनी ही परिभाषाएं हैं जितने राजनीतिक शास्त्र के लेखक हैं। गार्नर ने क्या कहा है? गार्नर ने सत्य ही कहा है, राजनीतिक शास्त्र की उतनी ही परिभाषाएं हैं जितने राजनीतिक शास्त्र के लेखक हैं। मतलब कि जितने लेखक हैं, जितने राइटर हैं, और उतने ही उसकी परिभाषाएं दिए हुए हैं, ठीक है। तो कौन-कौन परिभाषा, कौन-कौन लेखक दिए हुए हैं। राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा के संदर्भ में दो प्रकार के दृष्टिकोण प्रचलित हैं। दो प्रकार के दृष्टिकोण पर फोकस किया गया है। कौन-कौन? पहला परंपरागत दृष्टिकोण, ट्रेडिशनल फोकस, परंपरागत दृष्टिकोण पे फोकस किया गया है। आधुनिक दृष्टिकोण, आधुनिक दृष्टि, परंपरागत दृष्टिकोण और आधुनिक दृष्टिकोण, इन्हीं पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। दृष्टिकोण बहुत है, लेकिन दो प्रकार के दृष्टिकोण क्या है, प्रचलित हैं, दो प्रकार के इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं परंपरागत दृष्टिकोण। परंपरागत दृष्टिकोण क्या है, ठीक है। परंपरागत दृष्टिकोण क्या है, देखिए परंपरागत दृष्टिकोण क्या है, किसे कहते हैं परंपरागत दृष्टिकोण। राजनीति विज्ञान की विषय वस्तु के विषय में, राजनीति विज्ञान की विषय वस्तु के विषय में परंपरावादी दृष्टिकोण यूनानियों के समय से लेकर 19वीं शताब्दी तक प्रचलित रहा। राजनीति विज्ञान के विषय वस्तु के विषय में परंपरावादी दृष्टिकोण यूनानियों के समय से लेकर 19वीं शताब्दी तक क्या रहा, प्रचलित रहा। कितनी शताब्दी तक प्रचलित रहा? 19वीं शताब्दी तक प्रचलित रहा। समझ में आ रहा होगा बच्चों, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप लोग। इस दृष्टिकोण के आधार पर राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा को तीन भागों में विभक्त किया गया है। इस दृष्टिकोण के आधार पर राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा को कितने में विभक्त किया गया है? तीन भागों में विभक्त किया गया है। राज्य का अध्ययन, फर्स्ट क्या है? राज्य का अध्ययन। देखिए राज्य के अध्ययन में क्या कहा गया है, कुछ विद्वान राजनीतिक विज्ञान को मात्र राज्य का अध्ययन मानते हैं। कुछ विद्वान जो है राजनीतिक विज्ञान को राज्य का अध्ययन मानते हैं। कुछ विद्वान राजनीतिक विज्ञान को राज्य का अध्ययन मानते हैं। गार्नर ने क्या बोला है, राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का आरंभ और अंत राज्य है। राजनीति विज्ञान के, राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का आरंभ और अंत क्या है? राज्य ही है। राज्य ही स्टार्ट करता है और लास्ट क्या है? राज्य ही है। समझ में आ रहा होगा बच्चों।
ब्लंशली, ब्लंशली क्या बोले हुए हैं देखिए यहाँ, राजनीति विज्ञान वह विज्ञान है जिसका संबंध राज्य से है और जो यह राजनीतिक विज्ञान वह विज्ञान है जिसका संबंध किससे है, राज्य से है, और जो यह समझाने का प्रयास करता है कि राज्य के आधारभूत तत्व क्या हैं, राज्य के आधारभूत तत्व क्या हैं, जिसका संबंध राज्य से है और जो यह समझाने का प्रयत्न करता है कि राज्य के आधारभूत तत्व क्या हैं। गैरिस, गैरिस क्या बोलते हैं, राजनीति विज्ञान में शक्ति की संख्या के रूप में राज्य का इसके संबंधों की, राज्य का इसके संबंधों की, गैरिस क्या बोलते हैं, राजनीति विज्ञान में शक्ति की संख्या के रूप में राज्य का इसके संबंधों की, राज्य का इसके संबंधों की समग्रता, संबंधों की समग्रता और इसकी उत्पत्ति, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है, इसके परिवेश, इसके उद्देश्य, इसके नैतिक महत्व, इसकी आर्थिक समस्याओं और इसकी जीवन स्थितियों, इसके वित्तीय पक्ष, इसके उद्देश्य आदि पर विचार किया जाता है। क्या किया जाता है? फिर से देखिए, नहीं समझ में आया होगा, फिर से रिपीट करते हैं बच्चों। गैरिस राजनीति विज्ञान में शक्ति की संख्या के रूप में राज्य का इसके संबंधों की समग्रता, इसकी उत्पत्ति, इसके परिवेश, इसके उद्देश्य, इसकी नैतिक महत्व, इसकी आर्थिक समस्याएँ, इसके आर्थिक जड़ें कहाँ हैं, इसकी समस्याएँ कहाँ हैं, यहाँ पे फोकस किया गया, इसकी जीवन स्थितियों, इसके वित्तीय पक्ष, इसके उद्देश्य आदि पर विचार किया जाता है। ठीक है, न आगे देखते हैं हम लोग। जकारिया, जकारिया क्या बोले हैं, राजनीति विज्ञान व्यवस्थित रूप से उन आधारभूत सिद्धांतों को प्रस्तुत करता है जिनके अनुसार एक समिष्ट के रूप में राज्य को संगठित किया जाता है तथा संप्रभुता को क्रियान्वित किया जाता है। तथा संप्रभुता क्या किया जाता है, क्रियान्वित किया। जकारिया क्या बोले हैं, राजनीति विज्ञान व्यवस्थित रूप से उन आधारभूत सिद्धांतों को प्रस्तुत करता है। किन आधारभूत सिद्धांतों को? जिनके अनुसार एक समिष्ट रूप में राज्य को संगठित किया जाता है। मतलब राज्य को एक सुशासन के व्यवस्था से एक संगठन के रूप में तैयार किया जाता है तथा संप्रभुता को क्रियान्वित किया जाता है। तथा संप्रभुता क्या किया जाता है, कार्य कराया जाता है, क्रिया कराया जाता है, क्रियान्वित किया जाता है। बी क्या बोले हैं, सरकार का अध्ययन। सरकार का अध्ययन में देखते हैं हम लोग, सरकार का अध्ययन क्या है, ये भी पॉइंट अच्छा है, देखिए ध्यान देख देखना ध्यान देना होगा आप लोगों को। राजनीति विज्ञान को सरकार का अध्ययन करने वाले विषय के रूप में परिभाषित करने का एक सामान्य कारण है कि राज्य मात्र एक अमूर्त अवधारणा है जिसे किसी भी प्रकार की, जिसे किसी भी प्रकार की सार्थकता प्रदान करने के लिए सरकार अवश्य ही नहीं अपरिहार्य है। फिर से रिपीट करते हैं, सरकार का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान को सरकार का अध्ययन करने वाले विषय के रूप में परिभाषित करने का एक सामान्य कारण है। क्या कारण है? राज्य मात्र एक अमूर्त अवधारणा है जिसे किसी भी प्रकार की सार्थकता प्रदान करने के लिए सरकार अवश्य ही नहीं अपरिहार्य है। ठीक है, लीकॉक, लीकॉक क्या बोले हुए हैं देखिए बच्चों, ध्यान दीजिएगा। राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित है। राजनीतिक विज्ञान क्या है? सरकार से संबंधित। Political Science सरकार, राज्य, संविधान, रूल, इसी सरकार से ही संबंधित है। ये तो समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग। सरकार जो बृहद अर्थ में सत्ता के मूलभूत विचार पर आधारित होती है। सरकार जो बृहद अर्थ में सत्ता के मूलभूत विचारों पर आधारित होती है। ठीक है, सीले, सीले क्या बोले हुए हैं देखिए बच्चों, राजनीतिक विज्ञान शासन के परिप्रेक्ष्य का अन्वेषण करता है। किसका अन्वेषण करता है? शासन के, राजनीतिक विज्ञान शासन के परिप्रेक्ष्य का अन्वेषण करता है, जैसे अर्थशास्त्र धन का, जीव विज्ञान जीवन का, बीजगणित संस्था का और रेखा गणित स्थान या आकार का। ठीक है, राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित है। सरकार जो बृहद अर्थ में सत्ता के मूलभूत विचार पर आधारित है। इसीलिए क्या बोले हुए हैं, राजनीति विज्ञान शासन के परिप्रेक्ष्य का अन्वेषण करता है, जैसे अर्थशास्त्र धन का, जीव विज्ञान जीवन का, बीजगणित संस्था का और रेखा गणित स्थान या आकार का। समझ में आ रहा होगा बच्चों? नहीं समझ में आएगा कमेंट कीजिएगा, जहाँ पे दिक्कत प्रॉब्लम होगी आप लोग बताइएगा, उसको हम क्लियर करेंगे। और वीडियो को लाइक और कमेंट कर दीजिएगा प्लीज़। सीले, सीले क्या बोले हुए हैं, राजनीति विज्ञान शासन के परिप्रेक्ष्य का अन्वेषण करता है, जैसे अर्थशास्त्र धन का, जीव विज्ञान जीवन का, बीजगणित संस्था का, रेखागणित स्थान। फिर से हम रिपीट किए हैं एक बार बच्चों, पहले पढ़ा चुके हैं, फिर से सीले का एक बार कर दिए हैं स्पीड में आकार का। फिर विलियम रॉसन का राजनीतिक विज्ञान का उद्देश्य राजनीतिक विचारों, विलियम रॉसन क्या बोले हुए हैं, राजनीति विज्ञान का उद्देश्य जो है राजनीति कार्यों पर प्रकाश डालना है ताकि सरकार का समन्वयन किया जा सके। ठीक है, ये सब बताए हैं, फिर से एक बार बता रहे हैं। राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन अब कर, करते हैं, राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन करते हैं। इसमें क्या कहता है, इस दृष्टिकोण के अनुसार राज्य के अभाव में सरकार की कल्पना नहीं की जा सकती और सरकार के अभाव में जो है राज्य एक सैद्धांतिक और अमूर्त अवधारणा मात्र है।
इस दृष्टिकोण के अनुसार राज्य के अभाव में सरकार की कल्पना नहीं की जा सकती। राज्य के अभाव में सरकार की कल्पना की जा सकती है? जब राज्य ही नहीं रहेगा तो गवर्नमेंट कहाँ बनाएंगे हम, किस पे रूल फॉलो करेंगे? तो राज्य के अभाव में सरकार की कल्पना नहीं की जा सकती और सरकार के अभाव में राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती। जैसे कि अगर कानून ही नहीं रहेगा तो राज्य कुछ राज्य रहेगा, जो मन वो अपना दंडित करते रहेगा आदमी, जो मन वो करते रहेगा, हैं। तो यहाँ पे जो है राज्य दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। राज्य है तो सरकार का होना पॉसिबल है और सरकार है तो राज्य का होना पॉसिबल है। ठीक है, समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग को। राज्य के अभाव में सरकार की कल्पना नहीं की जा सकती और सरकार के अभाव में राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती। ये के अभाव में एक सैद्धांतिक और अमूर्त अवधारणा मात्र है। ठीक है, विलोबी, विलोबी क्या बोले हुए हैं देखिए बच्चों, विलोबी, विलोबी बोले हुए हैं, विलोबी क्या बोले हुए हैं? साधारणतया राजनीति विज्ञान तीन प्रमुख विषयों से संबंधित है, राज्य सरकार, राज्य सरकार, राज्य सरकार तथा कानून। रा, राज्य सरकार तथा कानून तीन प्रमुख विषयों से संबंधित है, राज्य सरकार तथा कानून, राज्य सरकार तथा कानून। पॉल जीनेट, पॉल जीनेट क्या बोले हुए हैं देखिए बच्चों आगे, पॉल जेनेट, ठीक है, पॉल जेनेट, पॉल जेनेट ये हैं, देखिए ये भी इम्पोर्टेंट है। राजनीति विज्ञान समाज विज्ञान का वह भाग है, राजनीतिक विज्ञान समाज विज्ञान का वह भाग है जो राज्य के आधारों और सरकार के सिद्धांतों पर विचार करता है। जो राज्य के आधारों और सरकार के सिद्धांतों पर क्या करता है, विचार करता है। गिलक्राइस्ट, गिलक्राइस्ट क्या बोले हैं? राजनीति विज्ञान राज्य और सरकार की सामान्य समस्याओं का, सामान्य समस्याओं का अध्ययन करता है। गिलक्राइस्ट क्या बोले हैं? राजनीतिक विज्ञान राज्य और सरकार की सामान्य समस्याओं का अध्ययन करता है। ठीक है, डिमॉक, डिमॉक क्या बोले हुए हैं? राजनीति विज्ञान का संबंध राज्य और इसके साधन सरकार से है। डिमॉक क्या बोले हुए हैं? राजनीति विज्ञान जो है, राजनीति विज्ञान का संबंध राज्य और इसके साधन सरकार से है, राज्य से भी है और इसके साधन जो है वो सरकार से भी है। समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग को। गैटिल, देखिए गैटिल क्या बोले हुए हैं। गैटिल, राजनीति विज्ञान राज्य के अतीत, वर्तमान तथा भावी स्वरूप का राजनीतिक संगठन तथा राजनीतिक कार्यक्रम का, राजनीतिक संस्थाओं तथा राजनीतिक विचारधाराओं का अध्ययन करता है। गैटिल क्या बोले हुए हैं? राजनीति विज्ञान राज्य के अतीत, वर्तमान, अतीत मतलब पीछे, वर्तमान मतलब अभी और भावी मतलब फ्यूचर, भावी स्वरूप का राजनीतिक संगठन तथा राजनीतिक कार्यक्रम का, राजनीतिक संस्थाओं तथा राजनीतिक विचारधाराओं का अध्ययन करता है। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा होगा आप लोग को। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप लोग, नहीं भी समझ में आएगा कमेंट कीजिएगा, कोई भी प्रॉब्लम होगी, सॉरी। देखिए फिर यहाँ से आधुनिक दृष्टिकोण, आधुनिक दृष्टिकोण क्या है? सेकंड नंबर क्या है? आधुनिक दृष्टिकोण। आधुनिक दृष्टिकोण है, हम लोग देखते हैं द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के समय काल में, द्वितीय विश्व युद्ध के समय काल में राजनीति, द्वितीय विश्व युद्ध के समय काल में जो है राजनीति विज्ञान की परिभाषा और विषय वस्तु के विषय में एक गुणात्मक बदलाव आया। देखिए आधुनिक दृष्टिकोण क्या है? आधुनिक दृष्टिकोण द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के समय काल में राजनीतिक विज्ञान, राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा एवं विषय वस्तु के विषय में एक गुणात्मक, एक गुणात्मक बदलाव आया। कौन सा बदलाव आया? यह मुख्यतः, यह मुख्यतः क्या हुआ? अमेरिकी राजनीतिक वैज्ञानिकों की देन थी। यह क्या थी? अमेरिकी राजनीतिक विज्ञानियों की देन थी। अमेरिकी राजनीतिक विज्ञानियों, अमेरिकी राजनीतिक वैज्ञानिकों की देन थी। ठीक है, जिसे व्यवहारवादी क्रांति के नाम से जाना जाता है। जिसे किसे जाना जाता है? व्यवहारवादी क्रांति के नाम से जाना जाता है। किस क्रांति के नाम? कुछ पूछेगा व्यवहारवादी क्रांति के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए यहाँ द्वितीय विश्व युद्ध के बाद समय काल में राजनीति विज्ञान की परिभाषा और विषय वस्तु में एक गुणात्मक बदलाव आया। यह मुख्यतः अमेरिकी राजनीतिक वैज्ञानिकों की देन थी, जिसे व्यवहारवादी क्रांति के नाम से जाना जाता है। किस क्रांति के नाम से जाना जाता है? व्यवहारवादी क्रांति के नाम से जाना जाता है। समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग को। इस दृष्टिकोण ने परंपरावादी दृष्टिकोण की संकुचित, परंपरावादी दृष्टिकोण की संकुचित और औपचारिक कहकर आलोचना की। इस दृष्टिकोण ने जो है, इस दृष्टिकोण ने परंपरावादी दृष्टिकोण की संकुचित और औपचारिक कहकर आलोचना की। किसकी कहकर आलोचना की? परंपरावादी और परंपरावादी दृष्टिकोण की संकुचित और औपचारिक कहकर आलोचना की। ठीक है, अमेरिकी राजनीतिक वैज्ञानिकों दीजिए व्यवहारवादी क्रांति के नाम से जाना। इस दृष्टिकोण ने परंपरावादी दृष्टिकोण के संकुचित और औपचारिक कहकर आलोचना की। जोवेनल, जोवेनल क्या बोले हुए हैं देखिए बच्चों, जो जोवेनल, जोवेनल, जोवेनल क्या बोले हुए हैं? राजनीति का अभिप्राय उस संघर्ष से है जो निर्णय के पूर्व होता है और उस जो निर्णय के पूर्व होता है और उस राजनीति जोवेनल, जोवेनल क्या बोले हैं? राजनीति का अभिप्राय उस संघर्ष से है जो निर्णय के पूर्व होता है और उस नीति से है जिसे लागू किया जाता है। ठीक है, राजनीति का अभिप्राय उस संघर्ष से है जो निर्णय के पूर्व होता है और उस नीति से है, और उस नीति से है जिसे लागू किया जाता है, जिसे लागू किया जाता है। David Easton, David Easton, David Easton क्या बोलते हैं? डेविड ईस्टन, राजनीति विज्ञान समाज में मूल्यों का सत्तात्मक वितरण है। राजनीतिक विज्ञान जो है समाज में मूल्यों का सत्तात्मक वितरण है। ये डेविड ईस्टन क्या बोलते हैं? राजनीतिक विज्ञान समाज में मूल्यों का सत्तात्मक वितरण है। ठीक है, लॉसवेल और कैप्लॉन, लॉसवेल और कैप्लॉन, लॉसवेल और कैप्लॉन एक अनुभाविक खोज के रूप में राजनीतिक विज्ञान शक्ति के निर्धारण और बंटवारे का अध्ययन। लॉसवेल और कैप्लॉन क्या बोलते हैं? लॉसवेल और कैप्लॉन एक अनुभाविक खोज के रूप में, एक अनुभाविक खोज के रूप में राजनीति विज्ञान शक्ति के निर्धारण और बंटवारे का अध्ययन है। लॉसवेल और कैप्लॉन क्या बोले हुए हैं, ध्यान दीजिएगा। एक अनुभाविक खोज के रूप में राजनीतिक विज्ञान शक्ति के निर्धारण, समझ में आ रहा है, शक्ति के निर्धारण मतलब कि पावर का और बंटवारे का अध्ययन है। जैसे कि गवर्नमेंट जब बनती है तो उसमें सीएम बनते हैं, उनके अन्य मिनिस्टर बनते हैं, सभी में पावर का बंटवारा होता है कि इनको ये विभाग दिया जाएगा, इनको ये विभाग दिया जाएगा। तो शक्ति का क्या होता है, पावर का जो है कंट्रीब्यूशन होता है, शक्ति का निर्धारण होता है और उसमें बांट दिया जाता है, विभागी सभी को अलग-अलग विभाग दे दिया जाता है, तो और बंटवारे का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, क्या इसमें किसमें, लॉसवेल और कैप्लॉन, ये अनुभव से अपने बोले हैं। कैटलिन क्या बोले हुए हैं, देखिए यहाँ, राजनीतिक विज्ञान शक्ति का विज्ञान है। राजनीतिक विज्ञान क्या है, शक्ति का विज्ञान है। ठीक है, राजनीति विज्ञान जो है शक्ति का विज्ञान है। ठीक है, उपयुक्त राजनीति विज्ञान संबंधी परंपरावादी तथा आधुनिक परिभाषाओं के विश्लेषण, उपयुक्त राजनीति विज्ञान सम, उपयुक्त राजनीतिक राजनीति विज्ञान संबंधी, उपयुक्त राजनीति विज्ञान संबंधी परंपरावादी तथा आधुनिक परिभाषाओं के विश्लेषण से यह स्पष्ट होता है, से यह स्पष्ट होता है कि राजनीति विज्ञान अब केवल राज्य अथवा सरकार से संबंधित विज्ञान।
नहीं, बल्कि मनुष्य के राजनीतिक व्यवहार, राजनीतिक क्रियाओं व प्रक्रियाओं, शक्ति, सत्ता तथा मानव समूहों की अंतःक्रियाओं का विज्ञान है। मानव समूहों के अंत मानव मानव समूहों की अंतःक्रियाओं का विज्ञान है। मानव समूहों की अंतःक्रियाओं का विज्ञान है। कैटलिन क्या बोले हैं? राजनीतिक विज्ञान जो है शक्ति का विज्ञान है, ठीक है। उपयुक्त राजनीति विज्ञान संबंधी परंपरावादी तथा आधुनिक परिभाषाओं के विश्लेषण। उपयुक्त राजनीति विज्ञान संबंधी परंपरावादी तथा आधुनिक परिभाषाओं के विश्लेषण से यह स्पष्ट होता है, से यह स्पष्ट होता है कि राजनीति विज्ञान राजनीति विज्ञान अब केवल राज्य अथवा सरकार से संबंधित विज्ञान, अब केवल राज्य अथवा सरकार से संबंधित विज्ञान नहीं, बल्कि मनुष्य के राजनीतिक व्यवहार, राजनीतिक क्रियाओं व प्रक्रियाओं, शक्ति, सत्ता तथा मानव समूहों की अंतःक्रियाओं का विज्ञान है। मानव समूहों की अंतःक्रियाओं का विज्ञान है, ठीक है। समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग को? नहीं समझ में आएगा कमेंट कीजिएगा, फिर से उसको समझाएंगे हम, रिपीट करेंगे। राजनीति विज्ञान का क्षेत्र, ठीक है, राजनीति विज्ञान का क्षेत्र क्या है, देखिए यहाँ पे दिखाते हैं। राजनीति विज्ञान का क्षेत्र, क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे हम लोग कि राजनीतिक विज्ञान का क्षेत्र क्या है, ठीक है। राजनीतिक विज्ञान का क्षेत्र, इसका क्षेत्र क्या था। राजनीति विज्ञान के क्षेत्र का अभिप्राय इसकी विषय वस्तु से है, अर्थात किन किन इकाइयों का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है, किन किन इकाइयों का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। राजनीति विज्ञान का विषय क्षेत्र अत्यंत विस्तृत है, जो इसके चरित्र को गतिशील बना देता है, जो इसके चरित्र को गतिशील बना देता है, ठीक है। राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र का अभिप्राय इसकी विषय वस्तु से है, किससे है? इसकी विषय वस्तु से है, ठीक है। अर्थात किन किन इकाइयों का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है, किन किन इकाइयों का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। राजनीतिक विज्ञान का विषय क्षेत्र, राजनीतिक विज्ञान का विषय क्षेत्र जो है अत्यंत विस्तृत है, अत्यंत क्या है? विस्तृत है। विस्तृत मतलब बड़ा, बहुत बड़ा है राजनीतिक विज्ञान का, बहुत विस्तृत क्षेत्र है, जो इसके चरित्र को गतिशील बना देता है, जो इसके चरित्र को क्या करता है? गतिशील बना देता है। राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा, राजनीतिक विज्ञान की परिभाषा की भांति ही राजनीति विज्ञान के क्षेत्र के संदर्भ में भी, राजनीति विज्ञान की परिभाषा की भांति राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र के संदर्भ में भी मूलतः मूलतः दो प्रकार के दृष्टिकोण पाए जाते हैं। कितने प्रकार के दृष्टिकोण पाए जाते हैं? दो प्रकार के दृष्टिकोण पाए जाते हैं, परंपरावादी दृष्टिकोण और आधुनिक दृष्टिकोण। देखिए यहाँ परंपरावादी दृष्टिकोण ये हो गया, ये हो गया क्या? परंपरावादी दृष्टिकोण, और ये आधुनिक दृष्टिकोण, आधुनिक दृष्टिकोण, ठीक है। सन 1948 में यूनेस्को ने राजनीतिक विज्ञान को सन 1948 में, सन 1948 में यूनेस्को ने, सन 1948 में जो है यूनेस्को ने जो है सन 1948 में यूनेस्को ने राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में, राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र में निम्नवत विषय सम्मिलित माने। सन 1948 में जो है राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में निम्नवत विषय सम्मिलित माना। कौन? यूनेस्को। यूनेस्को तो जानते ही होंगे आप लोग, क्या है नहीं जानते होंगे कमेंट कीजिएगा, जो नहीं जानते हैं उनको फिर से बताएंगे हम। राजनीति सिद्धांत फर्स्ट, राजनीति निम्नवत विषय सम्मिलित किए। कौन कौन से विषय सम्मिलित किए? राजनीति सिद्धांत, राजनीतिक संस्थाएं, राजनीतिक दल, हित समूह, जनमत संग्रह और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ठीक है। राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक संस्थाएं, राजनीतिक दल, हित समूह, जनमत और चौथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ठीक है। देखिए फिर नेक्स्ट देखिए क्या है। यूनेस्को आदि दृष्टिकोण के आधार पर समग्र रूप में राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र की, ठीक है, यूनेस्को आदि दृष्टिकोण के आधार पर समग्र रूप में राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र की व्याख्या निम्नांकित रूप में की जा सकती है, ठीक है। यूनेस्को आदि दृष्टिकोण के आधार पर राजनीतिक विज्ञान की जो है क्षेत्र की व्याख्या निम्नांकित रूप में की जा सकती है। मनुष्य का अध्ययन, मनुष्य का अध्ययन क्या है? मनुष्य का अध्ययन, मनुष्य का अध्ययन प्रोलॉस्की, प्रोलॉस्की, प्रोलॉस्की। राजनीति विज्ञान के अध्ययन का संबंध, राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का संबंध जो है मानव संबंधी संगठित राज्य से है। राजनीति विज्ञान का अध्ययन जो है, राजनीति विज्ञान के अध्ययन का संबंध मानव संबंधी संगठित राज्य से है।
राजनीतिक राजनीति विज्ञान का अध्ययन मानव संबंधी संगठित राज्य से, ठीक है, इस लक्ष्य से इनकार नहीं किया जा सकता है। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, इस लक्ष्य से इनकार नहीं किया जा सकता है कि मानव, इस लक्ष्य से इनकार नहीं किया जा सकता है कि मानव समस्त सामाजिक विज्ञानों का केंद्र बिंदु है। समस्त सामाजिक विज्ञानों का क्या है? केंद्र बिंदु है। कौन है? मानव। मानव समस्त वैज्ञानिक सामाजिक विज्ञानों का केंद्र बिंदु है। मानव जीवन के विभिन्न पहलू होते हैं। देखिए यहाँ मानव जीवन के विभिन्न पहलू होते हैं, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक। इन विविध पहलुओं का अध्ययन विविध सामाजिक विज्ञानों द्वारा किया जाता है। इन विविध पहलुओं का अध्ययन जो है, इन विविध पहलुओं का अध्ययन सामाजिक विज्ञानियों द्वारा किया जाता है, ठीक है। मनुष्य के राजनीतिक जीवन से संबंधित समस्याएं, मनुष्य के राजनीतिक जीवन से संबंधित समस्याएं जो हैं का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान के, मनुष्य के राजनीतिक विज्ञान का संबंध जो है, राजनीतिक संबंधित समस्याओं का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान से अंतर्गत किया जाता है। किसके अंतर्गत किया जाता है? अध्ययन राजनीतिक विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। मनुष्य के राजनीतिक विज्ञान से संबंधित अध्ययन जो है, मनुष्य के राजनीतिक जीवन से संबंधित समस्याओं का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। राजनीतिक जीवन, जैसे कि जो भी नेता होते हैं वो राजनीतिक जीवन ही जीते हैं, और सामान्य मनुष्य जो होता है जनरल, उसको भी राजनीति से जो है रिलेटेड रहना पड़ता है। कानून, नियम, नेता कैसे क्या करते हैं, कौन रूल क्या होता है, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, कौन धारा क्या एक्ट लगता है, है किसके करने पर वो दंडित होने पर पनिश किया जाता है, तो हर चीज़ जानना पड़ता है। हर मनुष्य को जो है किसी भी कंट्री में रहना है तो उसको कॉन्स्टिट्यूशन रूल उसके बारे में जानना पड़ता है, उसको फॉलो करना पड़ता है, नहीं फॉलो कीजिएगा उसको पनिशमेंट किया जाएगा। इसलिए मनुष्य के राजनीतिक जीवन से संबंधित समस्याओं का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान कहा जाता है। राज्य की समस्त गतिविधियों मनुष्य के इर्द गिर्द चक्कर लगाती हैं। राज्य की समस्त गतिविधियां जो हैं, राज्य की समस्त गतिविधियां जो हैं मनुष्य के इर्द गिर्द चक्कर लगाती हैं, ठीक है। राज्य और व्यक्ति, राज्य और व्यक्ति, राज्य और व्यक्ति के संबंध अन्योन्याश्रित हैं। राज्य और व्यक्ति के संबंध क्या हैं? अन्योन्याश्रित हैं। इन दोनों से सामंजस्य किस प्रकार स्थापित किया जाए यह भी राजनीति विज्ञान की समस्या है एवं इसका समाधान खोजने का प्रयास राजनीति विज्ञान करता है। ठीक है, राज्य की समस्त गतिविधियां मनुष्य के इर्द गिर्द चक्कर लगाती हैं। राज्य और व्यक्ति के संबंध अन्योन्याश्रित हैं। इन दोनों में सामंजस्य किस प्रकार स्थापित किया जाए यह भी राजनीतिक विज्ञान की समस्या है और इसका समाधान खोजने का प्रयास राजनीतिक विज्ञान करता है। देखिए नेक्स्ट, डॉक्टर नागपाल, नागपाल क्या बोले हैं? डॉक्टर नागपाल, राजनीति विज्ञान का क्षेत्र मनुष्य के विभिन्न पक्षों तक फैला हुआ है जिसका संबंध राज्य से है और शासन से है। राजनीतिक विज्ञान का क्षेत्र मनुष्य के विभिन्न पक्षों तक फैला हुआ है, इसका संबंध राज्य से है और शासन से है। ठीक है, सेकंड नंबर क्या है? राजनीति, राज्य से संबंधित अध्ययन। राज्य से संबंधित अध्ययन करते हैं हम लोग स्टेट के बारे में। क्या है राज्य से संबंधित अध्ययन? देखिए यहाँ, राज्य से संबंधित अध्ययन, राज्य से संबंधित अध्ययन, राजनीति विज्ञान राज्य से संबंधित विज्ञान है। राजनीतिक विज्ञान क्या है? राज्य से संबंधित विज्ञान है। इसके अंतर्गत राज्य की उत्पत्ति, राजनीतिक विज्ञान जो है राज्य से संबंधित विज्ञान है। इसके अंतर्गत राज्य की उत्पत्ति, विकास, उसके उद्देश्य, उसके विभिन्न अंग, ठीक है, तथा सिद्धांत का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, फिर से रिपीट करते हैं। देखिए यहाँ, राज्य से संबंधित अध्ययन, राजनीतिक विज्ञान राज्य से संबंधित विज्ञान है। इसके अंतर्गत राज्य की उत्पत्ति, विकास, उसके उद्देश्य, उसके विभिन्न अंग तथा सिद्धांत का अध्ययन किया जाता है। राजनीति विज्ञान के अंतर्गत राज्य के तीनों प्रारूपों का अतीत, वर्तमान और भविष्य का अध्ययन होता है। राजनीति विज्ञान जो है, देखिए यहाँ बच्चों ध्यान से देखिएगा, राजनीतिक विज्ञान के अंतर्गत राज्य के तीनों प्रारूप का अध्ययन किया जाता है। कितने? अतीत, वर्तमान और भविष्य। अतीत, वर्तमान और भविष्य का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, राज्य के अतीत का अध्ययन क्या है, राज्य के पीछे का अध्ययन क्या है, देखिए यहाँ।
देखिए राज्य के अतीत का अध्ययन, राज्य के अतीत का अध्ययन क्या है, पीछे का अध्ययन, राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई, या क्या यह समझौते का क्या है परिणाम है या फिर यह धीरे धीरे विकसित हुआ, इसका विकास क्रम क्या था, ठीक है, इसका विकास क्रम क्या था, शक्तियां क्या थी, कार्य क्षेत्र क्या था, स्वरूप क्या था, इस प्रकार की सब बातों का सूक्ष्म अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, देखिए फिर से रिपीट करते हैं, राज्य के अतीत का अध्ययन, राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई, समझ में आ रहा होगा आप लोग, राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई, क्या यह समझौते का परिणाम है या फिर धीरे धीरे विकसित हुआ, ठीक, इसका विकास क्रम क्या था, इसका विकास क्रम क्या था, देखिए यहाँ इसका विकास क्रम क्या था, शक्तियां क्या थी, शक्तियां क्या थी, ठीक है, कार्य क्षेत्र क्या था, कार्य क्षेत्र क्या था, आवाज आ रही है वही आप लोग को, कार्य क्षेत्र क्या था, स्वरूप क्या था, इस प्रकार की सब बातों का सूक्ष्म अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, छोटा अध्ययन किया गया है। देखिए यहाँ राज्य के वर्तमान अध्ययन, वर्तमान अध्ययन में क्या दिखा रहा है, राज्य के वर्तमान अध्ययन, बी नंबर, राज्य के वर्तमान अध्ययन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा आप लोग। राजनीति विज्ञान, राजनीति विज्ञान केवल इतिहास ही नहीं, उसकी जड़ें अतीत में जरूर हैं, इतिहास में नहीं, उसके जड़ें अतीत में भी जरूर हैं। ठीक है, किंतु यह पुष्पित वर्तमान में होता है। पुष्पित कब होता है? वर्तमान में होता है। राज्य की वर्तमान दशा का विवेचन, ठीक है, राज्य का स्वरूप एवं राज्य की शक्तियों, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों आदि सभी बातों का अध्ययन जो है राजनीति विज्ञान में होता है। राज्य के वर्तमान अध्ययन क्या है, अभी में क्या है वर्तमान अध्ययन। राजनीतिक विज्ञान केवल इतिहास ही नहीं, उसकी जड़ें अतीत में जरूर हैं। ठीक है, अतीत में जरूर, किंतु यह पुष्पित वर्तमान में होता है। पुष्पित क्या होता है? वर्तमान में होता है, अभी है, फलता फूलता है। क्या है? राज्य के वर्तमान दशा का विवेचन, राज्य का स्वरूप, राज्य का स्वरूप एवं राज्य की शक्तियों, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों आदि सभी बातों का राजनीतिक विज्ञान में होता है। राजनीतिक विज्ञान में जो है ट्रेड एक दूसरे से, हम लोग का जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो है बना हुआ है, जो संविधान बहुत सारे देशों से लेके बना हुआ है। ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली ली गई है, हैं, जर्मनी से लिया गया है, अमेरिका से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, तो सब तो संविधान में कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है। उस तरह जो है और इंटरनेशनल रिलेशन होता है जिससे हम लोग ट्रेड व्यापार करते हैं, इसलिए इंटरनेशनल जो है काउंसिल भी बना हुआ है, हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी अच्छे होने चाहिए हम लोग के, तब एक दूसरे से जो है हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। तो अभी तो भारत क्या है, डेवलपिंग कंट्री है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध अच्छे होने चाहिए तभी कोई भी देश विकास कर सकता है, ठीक है। ज़्यादा इसमें डिटेल्स नहीं पढ़ना है, इतना ही पर स्टॉप कर। आगे देखिए आप लोग, राज्य का स्वरूप एवं राज्य की शक्तियों, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों आदि सभी बातों का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान में होता है, ठीक है। सी नंबर देखिए, सी नंबर, राज्य के भविष्य का अध्ययन। राज्य के भविष्य का अध्ययन, भविष्य का अध्ययन क्या है फ्यूचर में? राजनीति विज्ञान जो है के अंतर्गत अतीत व वर्तमान, अतीत व वर्तमान से प्राप्त ज्ञान के आधार पर राज्य के भविष्य का स्वरूप निर्धारण करने में मदद प्राप्त होता है, मदद प्राप्त होता है। उदाहरण के रूप में देखा जाए तो हीगल राज्य को पूर्ण शक्ति संपन्न देखना चाहता था, जबकि कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स जो है वर्ग विहीन राज्य की स्थापना चाहता था। कार्ल मार्क्स क्या चाहता था? वर्ग विहीन राज्य की स्थापना चाहता था, ठीक है। फिर से हम इस लाइन को रिपीट करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा आप लोग। देखिए, राज्य के भविष्य का अध्ययन, ये फिर से राजनीति विज्ञान के अंतर्गत अतीत व वर्तमान से प्राप्त ज्ञान, अतीत व वर्तमान से प्राप्त ज्ञान के आधार पर राज्य के भविष्य का स्वरूप निर्धारण करने में मदद प्राप्त होती है, ठीक है। उदाहरण के रूप में देखा जाए तो हीगल राज्य को पूर्ण शक्ति संपन्न देखना चाहता था। हीगल राइटर जो लिखा हुए हैं वो राज्य को जो है शक्ति संपन्न देखना चाहते थे, पावर ऑफ हाउस। जबकि कार्ल मार्क्स क्या चाहते थे? वर्ग विहीन राज्य की स्थापना चाहते थे, मतलब जो है आ, समाज को जो है कास्ट में बांटा ना जा सके, तो वर्ग विहीन राज्य मतलब कोई बंटवारा ना हो, वर्ग विहीन राज्य की स्थापना चाहते थे, ठीक है। थर्ड नंबर देखते हैं हम लोग क्या है थर्ड नंबर, शासन से संबंधित अध्ययन। शासन से संबंधित अध्ययन। राज्य एक अमूर्त संस्था है जिसकी इच्छा को, राज्य एक अमूर्त संस्था है, ठीक है, जिसकी इच्छा को जो है मूर्त रूप सरकार के माध्यम से प्राप्त होता है। जिन उद्देश्यों को प्राप्ति के लिए मनुष्य एक समिष्ट में रहता है उसकी पूर्ति तब तक नहीं हो सकती जब तक कि समाज सुसंगठित न हो और वहां पर एक, वहां पर एक जो है नियमों को बनाने व लागू करने वाली इकाई सरकार न हो, ठीक है।
सरकार के अभाव में राज्य की परिकल्पना नहीं की जा सकती है और इसलिए सरकार को राज्य का अनिवार्य तत्व माना जाता है। एक इस लाइन को फिर से एक बार रिपीट करते हैं, शासन संबंधी राज्य एक अमूर्त संस्था है जिसकी इच्छा को मूर्त रूप सरकार के माध्यम से प्राप्त होता है, ठीक है। जिन उद्देश्यों को प्राप्ति के लिए मनुष्य एक समिष्ट में रहता है उसकी पूर्ति तब तक नहीं हो सकती जब तक कि समाज सुसंगठित न हो और वहाँ पर एक नियमों को बनाने व लागू करने वाली इकाई सरकार न हो। सरकार होगी तभी नियम बनेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन बनेंगे, रूल्स बनेंगे। सरकार के अभाव में राज्य की परिकल्पना है, सरकार के अभाव में राज्य की परिकल्पना नहीं की जा सकती और इसलिए राज्य को इसलिए सॉरी इसलिए सरकार को राज्य का अनिवार्य तत्व माना जाता है। समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग को, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन फोर्थ नंबर। देखिए अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन क्या है। राज्य राष्ट्र अब अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के सदस्य, राष्ट्र अब जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के सदस्य के रूप में, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के सदस्य के रूप में अनिवार्यतः अपनी भूमिका का निर्वाह करते हैं। अनिवार्यतः अपनी भूमिका का निर्वाह कर राज्य राष्ट्र अब अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के सदस्य के रूप में जो है सदस्य के रूप में अनिवार्यतः अपनी भूमिका का निर्वाह करते हैं। प्रत्येक राष्ट्र, प्रत्येक राष्ट्र जो है किसी न किसी मात्रा में, प्रत्येक राष्ट्र जो है किसी न किसी मात्रा में और किसी न किसी रूप में अनिवार्यतः अन्य राष्ट्रों से संबंधित है। सभी राष्ट्र एक दूसरे से क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं, ठीक है। सभी राष्ट्र एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। नहीं कनेक्ट होंगे किसी भी राष्ट्र डेवलप नहीं होगा, इसलिए कनेक्टिंग होना बहुत ज़रूरी है, हैं। तो ट्रेड, व्यापार, रिलेशन, तो हर चीज़ के लिए राष्ट्र को एक दूसरे से रिलेशन बना के चलना पड़ता है। किसी न किसी रूप में अनिवार्यता अन्य राष्ट्रों से संबंधित है। इन संबंधों को, इन संबंधों को ही, इन संबंधों को ही अंतर्राष्ट्रीय संबंध कहा जाता है। इन संबंधों को ही अंतर्राष्ट्रीय संबंध, अंतर्राष्ट्रीय संबंध समझ गए होंगे आप लोग, अभी बताए हैं। राष्ट्रों के मध्य व्यवहार को नियमित करने के लिए, राष्ट्रों के मध्य व्यवहार को नियमित करने के लिए कुछ विधियां हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय कानून कहते हैं। जैसे हम लोग अपने कंट्री में जो है कानून बनाते हैं, रूल्स बनाते हैं और उसको फॉलो करते हैं, उसलिए इंटरनेशनल कंट्री एक दूसरे से कनेक्टेड हैं तो उसके लिए भी रूल्स बनाए गए हैं और उसके लिए भी नियम बनाए गए हैं। उसी के कनेक्टेड द्वारा हम एक दूसरे से ट्रेड कर सकते हैं, आ जा सकते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं। बहुत सारी फ़्लाइटें चलती हैं, बहुत सारी शिप का जो है गुड्स होता है, व्यापार होता है, सामान का आयात होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। इस टाइप से हम लोग समझते हैं। और भी आगे आप लोग को डिटेल्स में पढ़ना होगा। विधियां जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय कानून कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय कानून भी होता है, ये सब भी लोग जानते हैं। राजनीति विज्ञान के तहत हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों, राजनीति विज्ञान के तहत हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों, अंतर्राष्ट्रीय कानून, अंतर्राष्ट्रीय कानून, अंतर्राष्ट्रीय संगठन आदि का अध्ययन किया जाता है, आदि का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, निष्कर्ष, निष्कर्ष पढ़ेंगे अब हम लोग। देखिए निष्कर्ष क्या है। निष्कर्ष, निष्कर्ष क्या है बच्चों, देखिए राजनीति विज्ञान का क्षेत्र अत्यधिक विस्तृत है। राजनीति विज्ञान का क्षेत्र क्या है, बहुत बड़ा है। इसके अंतर्गत राज्य की उत्पत्ति, संप्रभुता, कार्य, स्वतंत्रता, राजनीतिक दल, अंतर्राष्ट्रीय संबंध आदि का अध्ययन किया जाता है। किस किस का अध्ययन किया जाता है? उत्पत्ति, संप्रभुता, कार्य, स्वतंत्रता, राजनीतिक दल, अंतर्राष्ट्रीय संबंध आदि का अध्ययन किया जाता है। अतः आज हम कह सकते हैं कि, आज हम कह सकते हैं कि राजनीति विज्ञान का विषय क्षेत्र उतना ही है, राजनीतिक विज्ञान का विषय क्षेत्र उतना ही व्यापक है जितना कि समय और प्रदेश का है। राजनीतिक विज्ञान का विषय क्षेत्र उतना ही व्यापक है जितना कि समय और प्रदेश का है। ठीक है, अगले वीडियो में हम लोग सेकंड क्वेश्चन करेंगे। Thanks for watching, thanks for Bareilly. Video अच्छा लगे लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा बच्चों।